दिव्या अगर्वाल ने बताया कि वो उनके फ्यांसे अपुर्व पाटगॉनकर को साथ साल से जानती है तब सब फैन्स शौक हो गए ऐसा पहली बार नहीं हुआ है कि दिव्या अगर्वाल की लव लाइफ ने कॉंट्रोवर्सी खड़ी कियो ऐसा पहले भी हो चुका है आज बोथ फैल इन लव शो के बाद भी दोनों डेट करते रहे उसके बाद प्रियांग बिग बॉस गए जहां ही डेवलाप फिलिंग्स वर बिनाफशा सुनावला यह बाद दिव्या को पसंद नहीं आई और उन्होंने बिग बॉस के फैमिली विकेंड के एपिसोड में जाकर प्रियांग से ब्रेक अप कर लिया उनका ब्रेक अप नेशनल टेलिविजन पर हुआ and it created a lot of controversy प्रियांग के साथ ब्रेक अप के बाद दिव्या का नाम पारस बापबर के साथ भी लिंग करा गया था दोनों को एक साथ कई बार हैंग आउट करते हुए देखा गया बट दो दिव्या की जोड़ी काफी पॉपिलर थी और फैंस को भी उनकी जोड़ी काफी पसंती दोनों के बॉइफ्रेंड और गर्ल्फ्रेंड ने दोनों पर एक साथ चीट किया था और दोनों की क्लोजनेस बढ़ गई शोचल मीडिया पर दिव्या और वरुन बहुत पोस्ट डा लगे विची क्लैरिफाइड लेटर कि ही डिडेंट चीट ओन दिव्या वरुन के साथ ब्रेक अप के नौ महीने बाद दिव्या गॉट इंगेज टू अपूर्वा पाटगॉन कर आपको बता दे कि अपूर्वा एक बिसनसमैन है शोकिंग लिदिव्या ने रिवील करा था कि वरुन के साथ रिलेशन्शिप से पहले दिव्या तीन साल अपूर्वा को डेट कर चुकी है बट दन उनका ब्रेक अप हो गया ब्रेक अप के बाद भी अपूर्वा एं दिव्या नेवर लॉस तच दिव्या ने कहा कि अपूर्वा हमेशा उनके साथ ऐसा फ्रेंड खड आया रूमर्स के माने तो दिव्या स्टाटेड डेटिंग अपूर्वा बिफोर ब्रेकिंग अप विद वरुन और जब दिव्या के पास रिच अपूर्वा का ऑप्शन आ गया था उसके बाद ही शी लेफ वरुन तो दैट सिट फर टूडए आपको किसके सब दिव्या की जोड़ी सबसे जादा पसंद है हमें कॉमेंट करके जरूर से बताए वी होप आज की वीडियो आपको पसंद आई हो इफ यस तो वीडियो को लाइक करना ना भूले और एसे ही और वीडियो के लिए डोंट फगट तो सब्सक्राइब दे चैनल